हे गाइस, student notes में आपका स्वागत है। ये advertising सीरीज़ की अनदर वीडियो है और अगर आपको पूरी सीरीज़ का लिंक चाहिए तो वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं Information Processing Model के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, advertising मैनेजमेंट की इस वीडियो सीरीज़ के जितने भी हमने नोट्स बनाए हैं उसकी हमने एक पीडीएफ बुक भी बनाई है। तो अगर आपको ये सारी सीरीज़ अच्छी लगती है और अगर आप इसकी बुक खरीदना चाहते हैं, उसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आप ये देख सकते हैं कि कैसे आप हमारे इस बुक को ख़रीद सकते हैं। इस बुक को काफ़ी इजी और सिंपल लैंग्वेज में बनाया गया है विद एग्जाम्पल, ताकि आप अपने सारे कंसेप्ट को अच्छे से क्लियर कर सकें। तो चलिए बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की ओर। तो स्टार्ट करते हैं Information Processing Model के इंट्रोडक्शन के साथ। William McGuire ने IP Model को डेवलप किया था, जिसमें उन्होंने ये एज्यूम किया था कि advertising की ऑडियंस प्रॉब्लम सॉल्विंग और इंफॉर्मेशन प्रोसेसर है। मतलब जो भी इंफॉर्मेशन वो advertising में देखते हैं, उस advertising को वो रन करते हैं, उसे अंडरस्टैंड करते हैं, इन डेप्थ उसकी नॉलेज गेन करते हैं कि product क्या है, फीचर स्पेसिफिकेशन benefits क्या हैं, क्या वो उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग है। तो वो हर इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के बाद लास्ट में अपनी परचेज का डिसीजन लेते हैं। ये मॉडल सेम बाकी रिस्पॉन्स हायरार्की मॉडल की तरह है, इन्हें रिस्पॉन्स हायरार्की मॉडल्स कहते हैं। तो अभी तक हमने जितने भी दो तीन मॉडल स्टडी किए हैं, ये मॉडल भी सेम उन्हीं तरह रिप्रेजेंट करता है और ये एक्सप्लेन करता है कि कैसे customer छः फेजेस से गो थ्रू होता है अपना परचेज के रिगार्डिंग फाइनल डिसीजन लेने के लिए। तो हायरार्की मॉडल के जो तीन चार मॉडल्स हैं उसका लिंक आपको इस सीरीज़ में मिल जाएगा और सीरीज़ का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो ये छः फेज़ हैं: Presentation, attention, comprehension, yielding, retention, behaviour. ये छः फेज़ हम स्टडी करने वाले हैं Information Processing Model में। तो स्टार्ट करते हैं stage नंबर वन, जो कि है Presentation. तो Presentation का जो फेज़ है, जहाँ पे customer अवेयर होता है किसी भी product के रिगार्डिंग कि market में एक नया product अवेलेबल है। इस stage में advertising के थ्रू नए product के feature and benefits को हाईलाइट किया जाता है। इससे customer को ये हेल्प मिलती है कि वो old product या फिर competitor के product के बीच में differentiation कर सकता है। सेकंड पॉइंट है Attention. Product कुछ इस तरह से होना चाहिए कि वो कंज्यूमर की अटेंशन को ग्रैब करे, उसे अट्रैक्ट करे अपने customer की ओर। मतलब कि product आपका आई कैची होना चाहिए और ये हम कर सकते हैं advertising मटेरियल का यूज़ करके। अब कस्टमर्स की अटेंशन को ग्रैब करने के लिए हम इन वेपन्स का यूज़ कर सकते हैं। तो advertising में अगर ये सारे वेपन्स होंगे तो आपकी advertising अट्रैक्ट करेगी, अटेंशन ग्रैब करेगी कस्टमर्स की, जैसे कि फ़ोटो, इलस्ट्रेशन, पर्सनैलिटी का यूज़, डिस्काउंट, साउंड्स अच्छे क्वालिटी के, ग्राफिक्स, प्रॉब्लम सॉल्विंग, वर्ड्स मतलब टेक्स्ट हो, वीडियो और यूनिक कंटेंट। ये सारे वेपन्स हैं जिससे कि आप अटेंशन ग्रैब कर सकते हैं अपने कस्टमर्स की। थर्ड पॉइंट है Comprehension. इसमें customer product को इन डेप्थ में इवेल्युएट करता है। customer ये एनालाइज करता है कि क्या market में सेम feature या बेनिफिट का कोई दूसरा product अवेलेबल है या नहीं, और अगर वो इस product को खरीदता है तो उसके लिए उसे क्या प्राइस पे करना पड़ेगा। फोर्थ है Yielding. Yielding में customer आपके product को लाइक करना शुरू कर देता है। अब लाइकिंग वर्ड को आपको कंफ्यूज नहीं करना है इमोशनल अटैचमेंट के साथ, मतलब कि वो product के साथ अभी तक इमोशनल अटैच नहीं हुआ है, वो product को पसंद तो करने लगा है लेकिन अभी भी उसकी इमोशनल अटैचमेंट नहीं हुई है product के साथ। इस केस में लाइकिंग का मतलब है कि customer उसके पॉजिटिव benefits देख रहा है जो भी आपके ब्रांड के साथ एसोसिएट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए, क्या ये product अवेलेबल है, क्या ये सही product है, क्या ये एक हेल्दी product है, और क्या ये product मेरे बजट में फिट बैठता है, क्या मैं इसे खरीद सकता हूँ। ऐसे ही सो उन क्वेश्चंस जो भी उसके माइंड में चल रहे होते हैं उन्हें वो यहाँ पे क्लियर करता है। क्यों? क्योंकि वो इस product को लाइक करना शुरू कर चुका है। फिफ्थ पॉइंट है Retention. Retention का मतलब है कंज्यूमर की वो एबिलिटी जिसमें वो रिलेवेंट इंफॉर्मेशन को एक्सेप्ट करता है और अपनी मेमोरी में स्टोर करके रखता है। जैसे कि यह product कितने का अवेलेबल है, क्या इसका प्राइस है, क्या क्या उसे बेनिफिट होंगे, जो वो लाइकिंग करता है, हर चीज़ों को फाइंड आउट करता है जिसके क्वेश्चंस मार्क हैं, उसमें वो जो उसके रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन होती है उसे वो स्टोर करके रखता है अपने माइंड में किसी भी product या सर्विस के रिगार्डिंग। किसी भी इंफॉर्मेशन को रिटेन करके रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, क्योंकि ज़्यादातर advertising डिज़ाइन ही इसलिए किए जाते हैं कि वो मोटिवेट करे कस्टमर्स को उनका product खरीदने के लिए। ये इन्फॉर्मेशन इमीडिएटली यूज़ नहीं की जाती है customer के द्वारा, लेकिन थोड़े समय बाद वो इस इन्फॉर्मेशन को यूज़ करता है जब उसे इस product को परचेज़ करना होता है। सिक्स्थ पॉइंट है Behavior. Behavior फाइनल फेज़ है, मतलब स्टेज है Information Processing Model की। इस स्टेज में customer product या फिर सर्विस को परचेज़ करता है। परचेज़ दोनों तरह की हो सकती है, ऑफलाइन या ऑनलाइन।
ये stage एडवर्टाइज़र को ये डिस्क्राइब करती है कि उसकी advertising का पर्पस फुलफिल हो चुका है और उसने customer को कन्विंस कर लिया है अपना product खरीदने के लिए। तो यहाँ पे customer का बिहेवियर चेंज होता है आपके product को लेके, वो उसमें पॉजिटिव सोचता है और आपके product को परचेज़ करता है। तो वीडियो आपको कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपकी कोई क्वेरी है इस वीडियो या फिर किसी भी टॉपिक के लिए तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं। मैं वहीं पे आपको रिप्लाई करके या फिर अलग से वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.